हाय फ्रेंड्स, Dosto aaj की इस video में जैसा कि आपने देखा हम बात कर रहे हैं टॉप 5 ऐसे लोन एप्लीकेशंस के बारे में पूरी डिटेल जो आपको विदाउट इंटरेस्ट बिना ब्याज के लोन प्रोवाइड करती हैं। यहाँ पे किसी भी तरीके का income proof, salary slip, bank statement आपको नहीं देना होता है। बस अगर आपका सिविल स्कोर ठीक है तो आप KYC करके ये सभी लोन आसानी से ले सकते हैं। वीडियो में आपको पूरी डिटेल लाइव प्रूफ के साथ देने वाला हूँ कि मुझे यहाँ पे कितना जो है लोन मिला हुआ है। वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अगर आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं, अगर आप बिल पेमेंट करते हैं और अगर आप QR code से ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, UPI use करते हैं, तो आपको इन सभी एप्लीकेशंस की डिटेल ज़रूर जाननी चाहिए। मैं नवीन आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel MyAnswerBook में। और जैसा कि आपको पता है, MyAnswerBook YouTube channel आपको फाइनेंशियल अपडेट प्रोवाइड करता है, तो फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को हिट करिए, ताकि जब कभी इस चैनल के ऊपर आपके लिए कोई नई वीडियो पब्लिश हो उसकी नोटिफिकेशन डायरेक्टली आपके फ़ोन के ऊपर आपको मिल जाए और आप उस वीडियो को बिना सर्च किए हुए आसानी से देख पाएँ। तो आगे बढ़ने से पहले कुछ ज़रूरी चीज़ें जिनको आपको ध्यान में रखना होगा अगर आप इन एप्लीकेशंस को इस्तेमाल करने वाले हैं फ्यूचर में। सबसे पहली चीज़ कि आपका सिविल स्कोर ठीक होना चाहिए, आपके पास इनकम का सोर्स भी होना चाहिए, साथ में वैलिड आईडी और एड्रेस प्रूफ अगर आपके पास है तो आप लोन यहाँ पे ले सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको इन किसी भी लोन एप्लीकेशन से कैश लोन रिसीव नहीं होता है। आपको यहाँ पे पोस्टपेड पे लेटर का ऑप्शन मिलता है जो आपको सपोर्ट करता है इनके ग्रेस पीरियड सर्टेन टाइम के ऊपर बिना ब्याज रीपेमेंट करने का। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, अगर आप UPI QR code को जो है इस्तेमाल करके पेमेंट करते हैं, अपना बिल पेमेंट करते हैं या फिर रिचार्ज करते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं ई कॉमर्स वेबसाइट से, तो इन सभी एप्लीकेशंस के बारे में आपको ज़रूर जानना चाहिए जो कि आपको फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करने वाली है। आइए वन बाय वन सभी एप्लीकेशंस के डिटेल्स समझते हैं लाइव प्रूफ के साथ। तो पहला जो लोन एप्लीकेशन है यहाँ पे वो है सिंपल पे। सिंपल पे के बारे में ऑलरेडी जो है आपको पता है, अगर नहीं पता है आई बटन में आपको लिंक पूरे डिटेल के साथ जो है मिल जाएगा। उस वीडियो को देखिए कैसे अप्लाई करना है, आप वहाँ पे समझ सकते हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पे एप्लीकेशन है वो है सिंपल पे। सिंपल पे आपको 15 डेज़ का ग्रेस पीरियड प्रोवाइड करता है और अप टू 10,000 रुपीज़ तक का लोन प्रोवाइड करता है। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो मुझे लोन मिला हुआ है राइट now वो 3500 का मिला हुआ है, जिसे 15 डेज़ के ग्रेस पीरियड पे मुझे रीपेमेंट करना होता है हमेशा। तो अगर आप इस एप्लीकेशन से लोन लेने वाले हैं तो बहुत ज़्यादा आपको डॉक्यूमेंटेशन करने की ज़रूरत नहीं होती है, बहुत सिंपल सा आसान सा स्टेप है। और अगर आप चाहें तो इस एप्लीकेशन से बिल पेमेंट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन वेबसाइट जैसे कि बिग बास्केट, जोमेटो और भी बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जहाँ पे ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगला जो लोन एप्लीकेशन है उसके बारे में समझते हैं। जैसा कि स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे हैं, अगला जो लोन एप्लीकेशन है वो है लेजी पे। लेजी पे के बारे में ऑलरेडी आपको पता होगा। लेजी पे जो कि हमेशा से मेरा फेवरेट रहा है। लेजी पे आपको प्रोवाइड करता है अप टू 10,000 रुपीज़ तक का क्रेडिट लिमिट। इसके अलावा ऊपर अगर आपका एक्सीड होता है तो आपको पर्सनल लोन मिल जाता है। लेजी पे आपको 15 डेज़ का ग्रेस पीरियड प्रोवाइड करता है। कम से कम डॉक्यूमेंट के ऊपर ये एक्टिवेशन मिल जाता है। शुरू में ये छोटे लोन होते हैं, रीपेमेंट करने के बाद ये आसानी से इम्प्रूव हो जाते हैं। तो लेजी पे को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे बड़ी खास बात यह है लेजी पे की कि आप किसी भी QR code को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं, UPI का इस्तेमाल करके पेमेंट कर सकते हैं। किसी भी QR code से मेरा मतलब है आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, ऐसे किसी भी QR code को जो भीम UPI से लिंक है, की मदद से अगर वो मर्चेंट अकाउंट है तो आप उन्हें पेमेंट कर सकते हैं लेजी पे से। तो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आपको कभी पैसों की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप ऑनलाइन परचेजिंग करते हैं जैसे कि बिग बास्केट हो गया, ऑफलाइन या ऑनलाइन किसी भी स्टोर पे जाकर पेमेंट करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा सपोर्टिव एप्लीकेशन आपके लिए हो सकता है। दोस्तों, इन सभी एप्लीकेशंस के बारे में किसी भी तरीके का प्रचार और प्रमोशन मैं नहीं कर रहा हूँ, बस आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको पूरी डिटेल प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि जब भी आपको पैसों की ज़रूरत हो इस एप्लीकेशन को आप इस्तेमाल कर सकें। अब अगला जो लोन एप्लीकेशन है उसके बारे में समझते हैं। स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे हैं अगला जो लोन एप्लीकेशन है वो है मोबीक्विक। मोबीक्विक के जिप लेटर की बात कर रहा हूँ इस वीडियो में, जो कि मुझे यहाँ पे मिला हुआ है अप टू 5000 रुपीज़ का, यानी कि 5000 रुपीज़ तक का लिमिट मैं इस एप्लीकेशन के ज़रिए अलग अलग रिचार्ज, बिल पेमेंट वगैरह के लिए इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन ये आपके लिए हो सकता है अगर आपको ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स करने पड़ते हैं। मोबीक्विक आपको जो जिप लेटर प्रोवाइड करता है ये 15 डेज का प्रोवाइड करता है। 15 डेज में आपको जो है इसे रीपेमेंट करना होता है विदाउट एनी इंटरेस्ट। तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। अब अगला जो लोन एप्लीकेशन है वो है आप सभी का चहेता पेटीएम। पेटीएम के बारे में आपको पता होगा। पेटीएम पोस्टपेड की बात कर रहा हूँ इस वीडियो में मैं। पेटीएम पोस्टपेड के बारे में मैं आपको लिमिट तो नहीं दिखा पाऊंगा because Paytm ने जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग को अलाउ नहीं किया है, स्क्रीनशॉट भी मैं नहीं ले सकता हूँ। तो यहाँ पे पेटीएम एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए अगर आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स करते हैं। पेटीएम आपको पोस्टपेड प्रोवाइड करता है। पेटीएम को अगर आप लंबे समय से इस्तेमाल कर रहे हैं, सिविल स्कोर ठीक है आपका, तो आपको यहाँ से पेटीएम पोस्टपेड का ऑप्शन आसानी से दिख जाता है।
दोस्तों जैसा कि स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, अगला जो एप्लीकेशन है वो है स्लाइस पे। स्लाइस पे भी आपको पे लेटर का ऑप्शन प्रोवाइड करता है। बहुत ही अच्छा ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। ये आपको नो कॉस्ट EMI पे प्रोडक्ट भी प्रोवाइड करता है। यहाँ पे जो आपको लिमिट मिलती है वो धीरे धीरे इंक्रीज होती है। हालांकि मैं इसे इस्तेमाल नहीं करता हूँ क्योंकि मेरे सिटी में ये सर्विसेबल नहीं है, तो आपको ध्यान देना होगा कि आपके शहर में ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। स्लाइस पे अगर आपके सिटी में काम कर रहा है तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इसे आपको विदाउट इंटरेस्ट 15 डेज़ के ग्रेस पीरियड के ऊपर लगभग यहाँ पे 10,000 रुपीज़ तक का पे लेटर ऑप्शन मिल जाता है। तो ये थे 5 ऐसे एप्लीकेशन जो आपको Instant Loan प्रोवाइड करते हैं विदाउट एनी इंटरेस्ट। दोस्तों यहाँ पे अगर आप इन सभी एप्लीकेशंस को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया, आपका सिविल स्कोर ठीक होना चाहिए, सबसे पहली चीज़। आपके पास इनकम का सोर्स होना चाहिए। और अगर आपने इस वीडियो को अभी देखकर इन किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है और आपको पे लेटर का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो थोड़ा सा पेशेंस भी रखना होगा आपको। कुछ दिन इसे इंस्टॉल रखिए, ट्रांजेक्शन्स करिए, आपके ट्रांजेक्शन्स के मैसेजेस को रीड करके आपको एक एलिजिबल अमाउंट प्रोवाइड करेगी कंपनी, फिर KYC करिए और आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है, लेकिन समय पर रीपेमेंट भी ज़रूर करिए क्योंकि आपको पेनल्टी इंटरेस्ट के साथ आपका सिविल स्कोर के ऊपर ये दिखाई देगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में हमने जाना टॉप 5 ऐसे लोन एप्लीकेशन जो आपको विदाउट इंटरेस्ट लोन प्रोवाइड करते हैं। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। किसी भी तरीके की क्वेरी के लिए आप मुझे नीचे लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके उन क्वेश्चंस का आंसर जरूर करूं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।